आज हम व्यापम की सभी परीक्षाओं जैसे MPSI, पटवारी और शिक्षक भर्ती परीक्षा, कोई भी परीक्षा हो व्यापम की, सभी के लिए एक ऐसी किताब आपको पढ़ाने वाले हैं भाई जो आपकी हर व्यापम परीक्षा के लिए रामबाण साबित होगी। जी हाँ, वस्तुनिष्ठ ऑब्जेक्टिव टाइप की ये किताब है। तो आइए मैं इस किताब के बारे में पूरा आपको हर टॉपिक भाई पढ़ाऊंगा इस किताब का। और ये कबीर Shree Kabir Publication की बुक है, तो आप इसे मार्केट से भी ले सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं भाई। देखिएगा ये भाई बुक है, चलेगा। तो देखिए इस बुक में क्या है कि हर प्रश्न के नीचे भाई थ्योरी दिया गया है, ठीक है। तो जो भी पुराने पेपर हैं भाई, चाहे तो आपकी शिक्षक पात्रता परीक्षा हो, चाहे आपका एसआई हो, चाहे आपका पटवारी हो, हर परीक्षा के प्रश्न जो है इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूं। तो चलेगा शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी बोली है जो पश्चिम हिंदी भाषी क्षेत्र की नहीं है। तो आप हमेशा याद रखना, ऐसी बोली जो पश्चिम हिंदी भाषी क्षेत्र की नहीं है भाई, ये है आपकी अवधी, ठीक है। कौन सी भाई अवधी है जो पश्चिम हिंदी भाषी क्षेत्र की नहीं है। अब देखिएगा अवधी जो है भाई ये पूर्वी हिंदी भाषी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। अवधी किसके अंतर्गत आती है? पूर्वी हिंदी भाषी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। पश्चिमी हिंदी क्षेत्र की भाषाओं की अगर मैं बात करूं तो पश्चिमी हिंदी क्षेत्र की भाषाओं के तौर पर भाई खड़ी बोली है, ब्रज है, ब्रज और बुंदेली, कन्नौजी और बांगरू, ये भाई पश्चिमी हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न बनता है कि महाराष्ट्र की राजभाषा भाई इनमें से कौन सी है। बहुत प्यारा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखना भाई, महाराष्ट्र की जो राजभाषा है वो है भाई मराठी। कौन सी है भाई? मराठी राजभाषा है भाई, कहाँ की? महाराष्ट्र की। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न बनता है, उससे पहले भाई देखिएगा कुछ अन्य राज्यों की हम राजभाषा देख लेते हैं, क्योंकि महाराष्ट्र की राजभाषा पूछ ली भाई आपके वर्ग दो के पेपर में, ठीक है। तो भाई पटवारी में, एसआई में या वर्ग दो में फिर से किसी भी राज्य की पूछ सकता है। देखिए गुजरात की राजभाषा है भाई गुजराती, राजस्थान की है भाई हिंदी, कर्नाटक की है कन्नड़, तेलंगाना की है भाई तेलुगु, ठीक है भाई, ये राजभाषाएं हैं। क्लियर। अब देखिएगा हिंदी भाषा जो है भारत में, हिंदी भाषा भारत में दिल्ली सहित दस राज्यों की भाई भाषा है, ठीक है। कितने? दस राज्यों की भाषा है भाई हिंदी, ठीक है। और वो दस राज्य कौन कौन से हैं? मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, उत्तराखंड, झारखंड, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली। इन सभी दस राज्यों की भाई राजभाषा हमारी हिंदी है। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। प्रश्न है कि रोमन निम्नलिखित में से किस भाषा की लिपि है भाई? रोमन लिपि बताइएगा। बहुत प्यारा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखना। ये देखिए लेबर इंस्पेक्टर में पूछा गया है, तो रोमन जो है किस भाषा की लिपि है? तो भाई इसका सही जवाब है कि रोमन जो है वो अंग्रेजी भाषा की लिपि है भाई। रोमन किसकी? अंग्रेजी भाषा की लिपि है, इतना आप याद रखिएगा।
ठीक, अब चलिए आगे बढ़ते हैं भाई, रोमन लिपि के अंतर्गत भाई कौन कौन सी भाषाएं आती हैं वो भी देख लेते हैं। तो देखिए रोमन लिपि के अंतर्गत जो भाषाएं आती हैं भाई वो है French, German, Spanish, Italian, Polish और मिजो। ये भाषाएं जो हैं किसके अंतर्गत अंतर्गत भाई रोमन लिपि के अंतर्गत आती हैं। चलिए प्रश्न है, देवनागरी लिपि का विकास नागरी लिपि की भाई कौन सी शाखा से हुआ है? बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखना कि देवरी लिपि, देवनागरी लिपि का जो विकास है भाई यह हुआ है पश्चिमी शाखा से। ठीक है भाई, नागरी लिपि की कौन सी पश्चिमी शाखा से देवनागरी लिपि का विकास हुआ है। देखिए कुछ नागरी लिपि देख लीजिएगा, नागरी लिपि की पश्चिमी शाखा और नागरी लिपि की भाई पूर्वी शाखा। पश्चिमी शाखा में भाई कौन कौन सी लिपि है? तो पश्चिमी शाखा में आपकी देवनागरी लिपि है, राजस्थानी, गुजराती, महाजनी और कैथी, ये तो पश्चिमी शाखा की भाई लिपि है। पूर्वी शाखा में जो लिपि है भाई नागरी लिपि की वो है बांग्ला, असमी और उड़िया। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न बनता है कि दमोह जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली भाई निम्नलिखित में से कौन सी? बहुत प्यारा प्रश्न बनता है, तो हमेशा याद रखना दमोह जिले में बोली जाने वाली जो प्रमुख बोली है भाई ये कौन सी है? ये है आपकी बुंदेली। ठीक है भाई, कौन सी है? बुंदेली दमोह जिले में बोली जाने वाली प्रमुख बोली है, इतना आप याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न बनता है, देखिए अब देखिएगा भाई, हाँ अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न है प्रश्न क्रमांक छह देखिएगा कि भारत भारती किस भाषा में लिखा हुआ ग्रंथ है भाई? बहुत अच्छा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखना कि भारत भारती जो है ये लिखा हुआ ग्रंथ है भाई कौन सी भाषा में? तो हमेशा याद रखना भाई खड़ी बोली में लिखा हुआ ग्रंथ है भाई भारत भारती। क्लियर है? अब चलिए कुछ और भी भाई जानकारी जाने लेते हैं। तो देखिएगा रचनाकार हैं भाई सुख सागर, खड़ी बोली की रचना है सुख सागर और इसके रचनाकार हैं सदा सुखलाल न्याज। ठीक है भाई, सुख सागर के रचनाकार कौन है? सदा सुखलाल न्याज। तो वहीं पर रानी केतकी की कहानी के रचनाकार कौन है भाई? इंसा अल्लाह खां। ठीक है भाई, रानी केतकी की कहानी के रचनाकार है इंसा अल्लाह खां। नेक्स्ट प्रश्न है कि बोली किसकी इकाई होती है भाई? देखिए आपकी MPSI में पूछा गया प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखना कि बोली इकाई होती है किसकी? तो हमेशा याद रखना भाई बोली भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। बोली भाषा की छोटी इकाई होती है भाई। ठीक है, बोली या वर्ण। ठीक है भाई, बोली या वर्ण जो है भाषा की छोटी इकाई होते हैं। ठीक, और भाषा की सार्थक इकाई क्या होती है? तो भाषा की सार्थक इकाई भैया जी वाक्य होता है। सार्थक इकाई वाक्य और छोटी इकाई भाई बोली। ठीक है, आगे बढ़ते प्रश्न है, अवचट को खड़ी बोली में भाई क्या कहते हैं? बताइए। बहुत प्यारा प्रश्न है, MPSI का ही प्रश्न, तो हमें याद रखना भाई अवचट को खड़ी बोली में कहा जाता है आवश्यकता से ज्यादा। ठीक है भाई, अब देखिएगा आवश्यकता से ज़्यादा, ठीक है भाई, अर्थात अवचट, ठीक है, खड़ी बोली में। अब है ईर्खा, ईर्खा बोले तो भाई ईर्ष्या, अंधेरा अर्थात अंधियारा, आज ही मतलब अजय, अवसर अर्थात अवसर, वहाँ अर्थात होन, उपाय अर्थात हिकमत, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है देवनागरी लिपि बाईं से भाई कौन सी ओर लिखी जाती है? देवनागरी लिपि बाईं ओर से भाई कौन सी ओर लिखी जाती है? तो आप हमेशा याद रखना कि जो देवनागरी लिपि है भाई ये बाईं ओर से दाईं ओर लिखी जाती है, ठीक है भाई। कैसे? बाईं ओर से दाईं ओर देवनागरी लिपि लिखी जाती है। लेकिन जो फारसी होती है भाई, फारसी लिपि, ठीक है, फारसी लिपि ये दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है भाई उल्टी, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, चलिए आगे बढ़ते हैं। राजस्थान में कौन सी भाषा बोली जाती है? बहुत प्यारा प्रश्न है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि राजस्थान में बोली जाती है भाई मेवाती। कौन सी भाई? राजस्थान में मेवाती बोली जाती है इन चारों विकल्पों में से। अब देखिएगा राजस्थान में मेवाती, और राजस्थान के हर एक क्षेत्र में जो है देखिए कौन कौन सी बोली जाती है। देखिए हाँ, चलिए प्रश्न है, प्रश्न है कि भाषाविद के अनुसार, कौन से भाषाविद के अनुसार भाई जिन ध्वनि चिन्हों के द्वारा मनुष्य परस्पर विचार विनिमय करता है उसकी समष्टि को भाषा कहते हैं। तो ये कहा है कौन से भाषाविद ने भाई? डॉक्टर बाबूराम सक्सेना ने। नेक्स्ट प्रश्न है कि दिल्ली मेरठ के आसपास कौन सी बोली बोली जाती है भाई? दिल्ली मेरठ के आसपास, तो आप हमेशा याद रखना दिल्ली मेरठ के आसपास जो बोली बोली जाती है ना वो है भाई खड़ी बोली। कौन सी है? खड़ी बोली है। नेक्स्ट, अब देखिएगा ये तो भाई खड़ी बोली हो गई जो दिल्ली मेरठ गाजियाबाद देहरादून के आसपास बोली जाती है। कन्नौजी बोली जो है भाई वो फर्रुखाबाद, इटावा और पीलीभीत में। बांगरू बोली भाई पटियाला, करनाल, हिसार और रोहतक में। ब्रज बोली भाई मथुरा, आगरा और अलीगढ़ में। बुंदेली आपकी झांसी, ओरछा और सागर में बोली जाती है, ठीक। तो ब्रज बोली और बुंदेली ये भाई आपको बहुत अच्छे से कर लेनी है, ठीक है भाई। कौन कौन सी? ब्रज और बुंदेली। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है कि मैथिली भाषा की लिपि भाई निम्नलिखित में से कौन सी है? बताइए। बहुत अच्छा प्रश्न, तो हमेशा याद रखना मैथिली भाषा की जो लिपि है भाई वो निम्नलिखित में से कौन सी है? ये है आपकी देवनागरी लिपि भाई, मैथिली भाषा की लिपि है। तो भाई इस किताब में एकमात्र हिंदी की किताब है जिसमें बड़े प्यारे ढंग से बड़े ही सरल शब्दों में जो है प्रश्न के साथ साथ आपको डिटेल थ्योरी दी गई है। ये सबसे खास बात है इस किताब की। मार्केट में ऐसी कोई किताब नहीं है जिसका मुकाबला कर सके भाई एमसीक्यूज के मामले में।
तो आप याद रखना मैथिली भाषा जो है देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। और देवनागरी लिपि के अंतर्गत कौन कौन सी अन्य भाषाएं आती हैं भाई? हिंदी की भाषा, हिंदी भाषा की लिपि कौन सी? देवनागरी। संस्कृत भाषा की लिपि कौन सी? देवनागरी। मराठी की कौन सी? देवनागरी। नेपाली की कौन सी? देवनागरी। बोडो की कौन सी? देवनागरी लिपि। ठीक है भाई, तो हिंदी, संस्कृत, मराठी, नेपाली, बोडो, इनकी लिपि भाई देवनागरी लिपि। ठीक है, प्रश्न है अपभ्रंश शब्द का प्रयोग भाई सर्वप्रथम किसने किया था? तो हमेशा याद रखना अपभ्रंश शब्द का जो प्रयोग है ना भाई, ये पतंजलि ने किया था। किसने? पतंजलि ने। नेक्स्ट प्रश्न बनता है, चलिए अगला प्रश्न है आपका कि अब देखिएगा अपभ्रंश के महाकवि कौन भाई? स्वयंभू। और हिंदी की पहली भौतिक कहानी भाई इंदुमती। ठीक है, हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक भाई नहुस। क्लियर। चलिए प्रश्न है, अब देखिएगा भाई आपका बीपीएड एमपीएड में पूछा है, बीएड में, कि कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? तो भाई देवनागरी लिपि में मराठी लिखी जाती है, हिंदी लिखी जाती है आपकी, कौन सी हिंदी लिखी जाती है भाई आपकी, संस्कृत लिखी जाती है भाई आपकी, अभी देखा था इससे पहले, ठीक है। और कौन सी लिखी जाती है भाई? संस्कृत भी लिखी जाती है, मराठी लिखी जाती है, नेपाली लिखी जाती है, ठीक है, नेपाली लिखी जाती है, बोडो लिखी जाती है भाई, ठीक है। आगे बढ़ते प्रश्न है कि हिंदी उपभाषाओं को कितने वर्गों में विभाजित किया गया है? तो हमें इसे याद रखना भाई, हिंदी उपभाषाओं को वर्गीकृत किया गया है भाई कितने? पांच भागों में भाई वर्गीकृत किया गया है। ठीक, अब देखिए हिंदी के अंतर्गत 18 बोलियां आती हैं और संविधान के अंतर्गत भाई 22 भाषाओं का उल्लेख है, ये भी आप याद रखिएगा। प्रश्न बनता है कि जो भाषा लिखकर प्रयोग की जाए उसे क्या कहते हैं भाई? देखिए पटवारी परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है भाई, और ये प्रश्न भी भाई पटवारी का ही है आपका, ठीक है, पटवारी का ही है। तो हमेशा याद रखना जो भाषा लिखकर प्रयोग की जाए उसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं भाई लिखित भाषा। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है आपका, उससे पहले देखिएगा लिखित भाषा अर्थात जो लिखकर पढ़कर जो है आ, क्या है प्रयोग की जाए, मौखिक भाषा जो बोलकर सुनकर जो है यूज की जाए, सांकेतिक भाषा जो संकेतों के माध्यम से भाई यूज की जाए। ठीक, अब देखिएगा अंपायर के एक उंगली खड़ी करने का मतलब क्या है भाई? विकेट, ये सांकेतिक भाषा है। ट्रैफिक पुलिस के द्वारा हाथों के माध्यम से ट्रैफिक को नियंत्रण करना, ये भी भाई एक सांकेतिक भाषा ही होती है। प्रश्न है जब हम दूरभाष पर समाचार सुनते हैं तो वह भाषा का कौन सा रूप होता है भाई? तो आप याद रखना जब हम दूरभाष पर समाचार सुनते हैं तो वह भाषा का रूप होता है भाई मौखिक।
ठीक है भाई, कौन सा होता है? मौखिक। देखिए मैंने क्या कहा था, जिसमें सामने वाला बोलता है हम सुनते हैं, वो भाई मौखिक भाषा हो गई। ठीक है भाई, दूरभाष का कौन सा भाई मौखिक रूप हो गया भाषा का वो। प्रश्न है, देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली भाषा भाई निम्नलिखित में से कौन सी है? तो हमेशा याद रखना, देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली जो भाषा है वो भाई नेपाली है। ठीक है, दिए गए विकल्पों में कौन सी है भाई? नेपाली है। तो बने रहें आप Tez Education के साथ और इसी तरह भाई इस Shree KabirPublication की पूरी किताब हम आपको टॉपिक वाइज पढ़ाएंगे भाई। ठीक है, नंबर वन किताब है हिंदी एमसीक्यू। जी हाँ, अगर हिंदी की एमसीक्यू किताब कोई पूछेगा तो मैं तो यही कहूँगा कि नंबर वन एमसीक्यू बुक है भाई हिंदी के लिए Shree KabirPublication मार्केट में आपके लिए उपलब्ध है। मिलता हूँ मैं इस किताब के अगले टॉपिक के अगले शानदार प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल। वीडियो को अपने हर एक मित्र के साथ शेयर करें भाई।